नमस्कार किसान भाइयों, मैं सूर्य फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Agriculture Guruji में। किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं गेहूं की फसल के अंदर पोटाश कब व कितनी मात्रा में डालनी चाहिए और पोटाश के क्या-क्या फायदे हमारी गेहूं की फसल को मिल सकते हैं, इस सब के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। वीडियो को किसान भाइयों आप पूरा देखें, तभी आप एक सही और अच्छी जानकारी ले पाएंगे। तो शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक, गेहूं की फसल के अंदर पोटाश कब व कितनी मात्रा में डालें। किसान भाइयों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि पोटाश हमारी गेहूं की फसल के लिए एक बहुत ही जरूरी खाद है और पोटाश का उपयोग सभी किसान भाइयों को लगभग गेहूं की फसल के अंदर एक से लेकर दो बार अवश्य करना चाहिए। किसान भाइयों, जब आप गेहूं की बुआई करते हैं, एक बार तो आपको पोटाश का उपयोग उस समय पर करना चाहिए और दूसरी बार आपको पोटाश का उपयोग जब आपकी गेहूं की फसल की बालियां आने वाली होती हैं उस समय पर आपको करना चाहिए। बुआई के समय किसान भाइयों आप पोटाश जो है दानेदार के रूप में डाल सकते हैं, जो आपकी एमओपी पोटाश आती है उसका उपयोग आप गेहूं की बुआई के समय पर कर सकते हैं। और जिस समय पर बालियां हमारी निकल करके आती हैं उस समय पर आप एनपीके जीरो जीरो पचास का उपयोग कर सकते हैं। किसान भाइयों, यदि आप दो बार अपनी गेहूं की फसल के अंदर पोटाश डालते हैं तो आप एक सही और अच्छा उत्पादन अपनी गेहूं की फसल से निकाल सकते हैं। बात कर लेते हैं पोटाश के क्या फायदे हैं और इसे हम कितनी मात्रा में डाल सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यदि आप पोटाश का उपयोग गेहूं की बुआई के समय पर करते हैं तो इससे जो है हमारा हमारी जो गेहूं की फसल होती है इसकी जो जड़ें होती हैं काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो जाती हैं और काफ़ी लंबे क्षेत्र में ये फैल जाती हैं, जिससे जो हमारा पौधा है वह आसानी से नीचे नहीं गिरता है। क्योंकि लास्ट में समय पर चल करके, यानी कि जिस समय पर हमारे गेहूं पकने का समय आता है उस समय पर बारिश का मौसम आ जाता है और उस समय पर हल्की हल्की हवाओं से भी हमारी गेहूं की फसल नीचे गिर जाती है। और यदि आपने पोटाश का उपयोग उस समय पर किया है बुआई के समय, तो आपकी गेहूं की जो फसल है आसानी से नीचे नहीं गिरेगी। दूसरा किसान भाइयों, ठंड के मौसम में ये गर्मी और गर्मी के मौसम में ठंड से आपकी गेहूं की फसल को पोटाश बचाता है। इसके अलावा किसान भाइयों, गेहूं की जो फसल होती है इसे यह तेजी से पकने में सहायता करता है। इसके बाद किसान भाइयों, यदि पोटाश का उपयोग आप अपनी गेहूं की फसल के अंदर करते हैं तो आपकी गेहूं की फसल के ऊपर बहुत ज्यादा चमक बनी रहती है, आपका खेत औरों के खेतों के मुकाबले काफी अच्छा दिखाई देगा। यदि किसान भाइयों पोटाश का उपयोग आप दो बार अपनी गेहूं की फसल के अंदर कर लेते हैं तो दो बार उपयोग करने के फायदे आपको एक ये भी मिलता है कि आपका जो गेहूं का दाना होगा यह पूरी अवस्था में भरेगा, यानी कि दाने के अंदर जो दूध की मात्रा होती है वह कम नहीं होगी, दाना पूरा ठोस होगा, भरा हुआ होगा और मोटा दाना आपका निकल करके आएगा। आप इस चीज का एक्सपेरिमेंट भी कर सकते हैं कि आप अपने एक बीघा खेत के अंदर या एक एकड़ खेत के अंदर पोटाश का उपयोग दो बार करें और एक खेत के अंदर आप पोटाश का उपयोग बिल्कुल भी ना करें। दोनों के यदि आप एक हजार दानों का उपयोग मतलब वजन निकालेंगे तो जिसमें पोटाश का उपयोग आपने किया है उसके दानों का वजन काफी ज्यादा निकल करके आएगा और जिस खेत में आपने पोटाश का उपयोग नहीं किया है उस खेत के अंदर दानों का वजन काफी कम निकल करके आएगा। इसलिए किसान भाइयों, आपको पोटाश का उपयोग अपनी गेहूं की फसल के अंदर जरूर करना चाहिए, जिसके कई सारे फायदे मैं आपको बता चुका हूं। इसके अलावा भी किसान भाइयों और भी बहुत सारे फायदे हमारे पोटाश के हमारे गेहूं की फसल के अंदर होते हैं। किसान भाइयों, एक बात का विशेष ध्यान दें, जिस खेत के अंदर आपने धान की पैदावार ली है उस खेत के अंदर आपको पोटाश का उपयोग जरूर करना चाहिए, क्योंकि धान जो है पोटाश की मात्रा को काफी ज्यादा ले लेता है। एक बात और किसान भाइयों आपको ध्यान में रखनी है कि जहां पर रेतीली जमीन है, रेतीली जमीन के अंदर आपको पोटाश का उपयोग जरूर करना चाहिए, क्योंकि रेतीली जमीन के अंदर पोटाश की मात्रा काफी कम पाई जाती है और यदि हम वहां पर गेहूं की बुआई करते हैं तो गेहूं के दानों का जो वजन है वह वहां पर काफी ज्यादा कम हो जाता है। बात कर लेते हैं कि पोटाश की मात्रा किस समय पर आपको कितनी मात्रा में लेनी है। तो किसान भाई, जिस समय पर आप गेहूं की बुआई करते हैं उस समय पर आपको लगभग 25 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप पोटाश की मात्रा ले सकते हैं और अपनी गेहूं के अंदर इसकी बुआई कर सकते हैं, बुआई अपने खेत के अंदर इस खाद को डाल सकते हैं। यदि किसान भाइयों ने गेहूं की बुआई करते समय पोटाश नहीं दिया है तो वह पहले पानी पर भी पोटाश की मात्रा ले सकते हैं। बात कर लेते हैं जब दूसरे टाइम पर हमको पोटाश का उपयोग करना है तो उस समय पर हमने कितनी मात्रा लेनी है। तो दूसरी बार जब आप पोटाश उपयोग करेंगे तो आपको एनपीके जीरो जीरो पचास का स्प्रे अपनी गेहूं की फसल पर करना होता है। जिस समय पर बालियां निकलने वाली हो, बालियां निकलने से पहले आप अपने खेत के अंदर एनपीके जीरो जीरो पचास का उपयोग कर लें। इसकी मात्रा की यदि मैं बात करूं तो एक किलोग्राम एनपीके जीरो जीरो पचास आपके एक एकड़ खेत के लिए पर्याप्त मात्रा रहती है। इस तरीके से किसान भाइयों, मैं पोटाश के बारे में लगभग आपको सारी जानकारी दे चुका हूं। यदि मैं इसके प्राइस की बात करूं कि इसके रेट क्या है, ये आपको कहां कैसे मिल जाएगा, तो 25 किलोग्राम जो आपका एमओपी पोटाश है इसकी मात्रा, इसका जो कीमत है वह लगभग 400 से लेकर 450 रुपए के आसपास आपको मार्केट में मिल जाएगा। यदि मैं एनपीके जीरो जीरो पचास के स्प्रे की बात करूं तो इसकी जो कीमत है किसान भाइयों वह लगभग 100 से लेके 150 के आसपास आपको मार्केट में मिल जाता है। ये कंपनी के ऊपर डिपेंड करता है, हल्की कंपनी होती है तो थोड़े रेट कम रह जाते हैं और यदि अच्छी कंपनी है तो उसके रेट 10 से 20 रुपए बढ़ जाते हैं। इस तरीके से किसान भाइयों गेहूं की फसल के लिए पोटाश के बारे में मैं पूरी जानकारी आपको दे चुका हूं। यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें और हो सके तो अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लें। किसान भाइयों फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान।